Hello guys, welcome back into our YouTube channel JJR gaming. Hope आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। जो आज की हमारी वीडियो है वो one tap headshot के बारे में है, तो वीडियो को शुरू करते हैं अपनी इंट्रो के बाद। Welcome back after the intro guys. तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखना भाई, क्योंकि आपके बहुत काम आने वाली है। इसमें मैं बहुत से इशू के बारे में बताऊंगा भाई जो बंदे फेस करते हैं, और लास्ट में आपको one tap headshot कैसे मारा जाएगा उसके बारे में बताऊंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको जो इशू है उनके बारे में बताऊंगा भाई। कई बंदों का ये है कि उनका जो एम है वो बॉडी पे स्ट्रक करता है। तो बॉडी पे स्ट्रक करने का मेन रीज़न ये है कि उनकी सेंसिटिविटी उनकी सेंसिटिविटी जो है वो बहुत ही कम है भाई, और जिससे उनका जो एम है वो बॉडी पे स्ट्रक करता है हमेशा। तो इसको ठीक करने के लिए भाई सभी बंदे जिनका भी ये हो रहा तो वो अपनी सेंसिटिविटी थोड़ा सा प्लस करके खेले, तो इससे आपका जो बॉडी स्ट्रक है वो रिजॉल्व हो जाएगा। सेकंड भाई, बहुत से बंदों का ये प्रॉब्लम है कि उनका जो एम है वो ड्रैग खींचते भाई बहुत ऊपर जा रहा है, आसमान को छू रहा है भाई, हवा में चले जा रहा है भाई, सब शॉट ऐसा ही ऐसे ही चले जा रहे हैं। तो मेरा भी भाई बहुत सा बहुत से बार ऐसा ही हुआ है। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए भाई जो आपकी सेंसिटिविटी है उसको थोड़ा कम करके खेले, जिससे रिजॉल्व हो जाएगा। और थर्ड वन प्रॉब्लम बंदों की ये है कि उनका एम भी परफेक्ट है, लेकिन जैसे ही वो हेड पे लॉक हो रहा है भाई तो वो लॉक नहीं हो पाएगा, वो डायरेक्ट आपके बॉडी शॉट पे चले जा रहा है। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए भाई मैं बताऊंगा कि आप फिंगर स्लिप्स का यूज़ करें या फिर पाउडर का, क्योंकि जो आपका थंब है वो स्क्रीन के साथ बहुत ही चिपक रहा है, जिससे आपकी जो स्पीड है वो बहुत कम होगी। फिंगर स्लिप्स और पाउडर के साथ आपकी स्पीड जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी, जिससे कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
लास्ट जो हमारा आज का पॉइंट है वो है भाई one tap headshot trick. तो one tap headshot trick बहुत ही इजी है भाई, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी one tap headshot लगाने के लिए। बिना प्रैक्टिस के तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है, हर जगह पे प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। तो one tap headshot लगाने के लिए भाई आपको बहुत सारे स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे, और जिसका one tap headshot नहीं लगता भाई उनका भी लगना शुरू हो जाएगा। तो जो आप यहाँ पे अभी वीडियो देख सकते हैं कि मैंने बंदे को कितना इजीली हेडशॉट दे दिया। तो भाई इसमें सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपका पेशेंस बहुत ज़रूरी है। तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो है हमारा स्टैंडिंग। तो स्टैंडिंग पोजीशन कुछ इस तरह से होनी चाहिए भाई, जब आप शॉट मारोगे भाई वन टैप की ट्राई करोगे, स्टैंडिंग पोजीशन कुछ इस तरह से होनी चाहिए, ना कि आप चलते रहने चाहिए। और जो हमारा सेकंड जो पॉइंट है वो है हमारा एमिंग का। एमिंग भाई आपकी इस तरह से होनी चाहिए, मैं आपको पिक्चर में दिखाता हूँ भाई, कुछ इस तरह से। एनिमी के बॉडी पे नहीं होनी चाहिए, एनिमी की बॉडी से थोड़ा बाहर होनी चाहिए। जो आपका रेड डॉट होता है भाई वो आपका बाहर होना चाहिए भाई, एनिमी के बॉडी में नहीं होना चाहिए। तो इससे आपका जो वन टैप है वो लगना कम हो जाएगा। तो एम कुछ इस तरह से होना चाहिए। आप मेरी इस क्लिप में देख सकती हो कि मेरा एम कितना है, तो क्लिप में देख सकते हैं आप एम मेरा बिल्कुल ही परफेक्ट है, जो कि मतलब बंदे के थोड़े से साइड पे है, ना कि उसकी बॉडी के ऊपर है, बहुत ही साइड है, आप देख सकते हो। और थर्ड जो हमारा भाई पॉइंट है वो है फायर बटन। तो फायर बटन कैसे यूज़ किया जाए, आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे एम सेट हुआ मैंने फायर किया और पटाख से हेडशॉट। तो फायर बटन कुछ इस तरह से यूज़ करना चाहिए हमें। आप यहाँ पे क्लिप पे देख सकते हो, मैंने स्लो मोशन पे इस पे वीडियो बनाई है। तो फायर का बटन जो इस तरह से यूज़ करना है, ना कि इसको डायरेक्ट ऊपर ले जाना है इस तरह से। तो आप समझ चुके होंगे कि भाई one tap headshot trick कैसे वर्क करती है और क्या-क्या स्टेप फॉलो करने हैं। मैं आपको कुछ और एमिंग और स्टैंडिंग के एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि आप मेरा एम कितनी दूर है और मैंने फटाक से इसको हेडशॉट दे दिया भाई। तो सेकंड वन यहाँ देख सकते हैं कि मेरा एम बॉडी के पास था जिससे लॉक नहीं हो पाया भाई, स्टक हो गया। तो बाद में एम मेरा साइड में था और इसको भी हेडशॉट। तो आप यहाँ देख सकते हैं भाई, और होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो भाई ये हमारी फर्स्ट वीडियो थी, तो कुछ गलतियाँ भी हुई होगी तो हमें कमेंट सेक्शन पे बता देना, ताकि हम अगली वीडियो में उन गलतियों को फिर से ना करें। तो भाई सपोर्ट करो गाइस, सब्सक्राइब करो, शेयर करो भाई। Thank you.